हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेसिक केक प्रिमिक्स की रेसिपी इस प्रिमिक्स से आप कोई भी फ्लेवर का केक असानी से बना कर तयार कर सकते हैं साथ ही आप इसे 6 मन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं जो प्रिमिक्स बाजार से लाते हैं वो vanilla flavor की ही होती है लेकिन इसमें आप अपना कोई भी flavor डाल कर इसे enjoy कर सकते हैं बाजार का जो premix होता है उसमें बहुत सारे chemicals और preservative होते हैं जो कि cake को फुलाने में help करता है लेकिन हमारे health के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है तो आप अपने घर में ये premix बनाईए और जब चाहे ताब अपने favorite flavor में कोई भी cake बना कर enjoy करिए आज की recipe बहुत ही interesting होने वाली है तो चलिए फटा फट से शुरू करते हैं cake premix बनाने के लिए सबसे important जो चीज हमें चाहिए वो है ये measure cup क्योंकि baking में measurement बहुत ही जादे important होता है तो यहाँ पर मैंने लिया है एक cup all purpose flour यने की मैदा सबसे पहले इसे हमें चम्मत से level करना है और सारी चीजों को इसी तरह से नाप कर लेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने मैदे को level कर लिया है अब इसे डाल देंगे एक बाउल में अब इसमें डाल देंगे half cup powder sugar तो आप देख सकते हैं इसे भी मैंने बिल्कुल level करके लिया है अभी मैं जो आपको cake premix का measurement बता रही हूँ ना वो half kg के cake के लिए है अगर आपको 1 kg का cake बनाना है तो आप इसे adjustable कर सकते हैं और अगर इससे साधे का बनाना है तो आप इसे उसे हिजाब से adjust कर सकते हैं अब इसमें डाल देंगे 2 टेबल स्पून मिल्क पाउडर 1 टी स्पून बेकिंग पाउडर 1 टी स्पून बेकिंग सोडा 1 टी स्पून कॉर्ण फ्लार या फिर कॉर्ण स्टार्च अब इसमें डाल देंगे 2 चुटकी सैट्रिक एसेड इसे निम्बू की शद्दी बोलते हैं तो इसे इस तरह से हाथ में लेंगे और इसमें से 2 चुटके निकाल कर डाल देंगे यह आपको कोई भी किराने वाले के पास असानी से मिल जाएगा और अब इसमें डाल देंगे एक चुटकी नमक यह नॉर्मल सॉल्ट है जो हम खाना बनाने के लिए यूज करते हैं न वई अब इन सारे इंग्रीडियन्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसे एक मिक्सर जार में डाल कर ग्राइंड कर लेंगे ताकि सारे इंग्रीडियन्ट अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो यहाँ पर मैंने इसे मिक्सर जार में डाल कर एक मिनट तक मिक्स कर लिया है अब एक स्टेप और करेंगे और वो है इसे च्छानेंगे इसे च्छानने से हर एक पार्टिकल के बीच में एयर आ जाएगा जिससे हमारा केक बहुती अच्छी तरह से फूलेगा तो यहाँ पर मैंने इसे च्छान लिया है और आप देख सकते हैं बहुती फाइन, बहुती एयरी सा यहाँ पर हमारा बेसिक केक प्रिमिक्स बनकर तैयार हुआ है और इसमें मैंने कोई भी फ्लेवर एड नहीं किया है ताकि जब भी मुझे केक बनाना हूँ तो मैं इसमें अपना फेवरेट कोई भी फ्लेवर डालकर केक बना लूँ इस प्रिमिक्स को आप एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रिज में वन एयर तक स्टोर करके रख सकते हैं और फ्रिज के बाहर 6 मन तक स्टोर करके रख सकते हैं तो जब भी आपके पास टाइम होना आप इस केक प्रिमिक्स को बना कर रख लीजे क्योंकि जब भी हमको केक बनाना होता है ना उस टाइम हमारे पास टाइम बिलकुल नहीं होता है पटा-पट से केक बनाना होता है तो इस केक प्रिमिक्स से आप बहुती कम समय में केक बना कर तयार कर सकते हैं तो अभी मैं आपको इससे केक बनाना बताऊंगी केक प्रमिक्स से केक बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक स्टील का बरतन यह बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि केक बनाने के लिए आप केक टिन का ही यूज करें आप अपने घर की इस तरह की कोई भी बरतन का यूज करके केक बना सकते हैं हाफ केजी का केक बनाने के लिए हमें 5 या फिर 6 इंच का टिन चाहिए तो यहाँ पर मैंने लिया है 6 इंच का टिन अगर आप 5 इंच का टिन लेंगे तो उसमें केक हाइटेड बनेगा बट 6 इंच के टिन में केक हाइटेड नहीं बनेगा तो अभी मैं आपको इसी प्रिमिक्स का यूज करके केक बना कर बताऊंगी तो सबसे पहले इस टिन को ओयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे तो यहाँ पे मैंने टिन को अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है अब इसमें थोड़ा सा मैदा डालेंगे और इस टिन की डस्टिंग कर लेंगे तो देखिए जैसे मैं इसे डस्ट कर रही हूँ ना आपको भी इसे बिलकुल इसी तरह से डस्ट करना है और जो एक्स्ट्रा मैदा होगा उसे बाहर निकाल लेना है तो यहाँ पे हमारा टिन बिलकुल रेडी हो गया है अब लेंगे एक मिक्सिंग बाउल इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप ऑईल और हाफ कप हलका गुनगुना मिल्क इन दोनों इंग्रेडियंट को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अब इसमें डालेंगे ये केक प्रिमिक्स जो अभी मैंने बनाया था तो इसे एक बार में नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे यहाँ पर मैंने वन कप मैदे का प्रेमिक्स बनाया है जिससे मेरा हाफ केजी या फिर जिसको वन पाउंड बोलते हैं उतने का केक बनकर तैयार होगा तो यहाँ पर हमारे केक का बैटर बिलकुल रेडी हो गया है आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी स्मूध है केक तो यहाँ पर मैंने लिया है पाइनेपल एसेंस फोर टू फाइब ड्रॉप इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर आप अपना फेवरेट कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं स्ट्रॉबेरी डाल सकते हैं वर्टर स्कॉच डाल सकते हैं वैनिला डाल सकते हैं कि जो मन हो आप वो फ्लेवर यहाँ पर टाल सकते हैं इस केक के बैटर को फटा फट से ट्रांसफर कर लेते हैं टिन में वहीं दूसरी तरफ मैंने ओवन को भी 10 मिनट के लिए 180 डिगरी पे प्री हीट होने के लिए रख दिया था इसे टैप कर लेते हैं ताकि अगर कोई एर बबल्स हो तो वो निकल जाए और इसे ट्रांसफर कर देते हैं ओवन में इसे 200 डिगरी पे 30 मिनट तक बेग कर लेंगे 30 मिनट हो गये हैं इसे मैंने ओवन से निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसमें टुथपिक डाल कर चेक कर लेते हैं कि यह परफेक्ली बेक हुआ ही की नी तो आप देख सकते हैं टुथपिक बिलकुल क्लीन है मीन्स हमारा केक परफेक्ली बेक हुआ है इसे हलका सा ठंडा हो जाने देंगे उसके बाद इसे demold कर लेंगे तो सबसे पहले इसे चाकू से इस तरह से इसके sides अलग करेंगे अब इसके ऊपर रखेंगे दूसरा plate इसे उल्टा कर लेंगे और इसे tap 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 करेंगे ताकि cake असानी से निकल जाए तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा हमारा केग बेख हुआ है अब मैं आपको इसे कट करके दिखा देती हूँ तो आप देख सकते हैं अंदर से भी केग बहुत ही जादा सौफ्ट एंड स्पॉंजी बना है वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा और आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कॉमेंट सेक्शन में भी जरूर बताईएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फर वाचिंग